दोस्तों स्वागत है सभी का exams with MS YouTube channel पर। वार्षिक परीक्षा के सारे पेपर चैनल पर आ रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। हिंदी कक्षा 9 वार्षिक परीक्षा 2023 का दोस्तों बिल्कुल लेटेस्ट पेपर 70 नंबर का पेपर होता है। आज की इस वीडियो में देखेंगे आपके कॉलेज में दोस्तों ए कोड का ये पेपर है, आपके कॉलेज में भी मिलता जुलता पेपर आ सकता है। यहाँ पर सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। पहले निर्देश पढ़ लेते हैं, यहाँ पर निर्देश पढ़ेंगे सबसे पहले। तो क्लास नाइन्थ हिंदी में, क्लास नौ हिंदी में, कक्षा नौ हिंदी में प्रारंभ में पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिए जाएंगे। सभी प्रश्न करना है और सभी प्रश्नों के निर्धारित अंक उनके सम्मुख अंकित है। तो खंडा में जो ओएमआर वाले प्रश्न है, सबसे पहला प्रश्न है तुलसीदास जी किस भक्ति के, किस भक्ति शाखा के कवि हैं? तो ये राम भक्ति शाखा के कवि हैं। सी वाला ऑप्शन सही है, सी वाला विकल्प करेक्ट है। इसके बाद जागरण पत्रिका का संपादक कौन है? तो जागरण पत्रिका के संपादक प्रेमचंद थे, ठीक है, प्रेमचंद थे। इसके बाद मंत्र पाठ के लेखक कौन है? तो मंत्र पाठ वो सांप वाला पाठ, डॉक्टर चड्ढा वाला पाठ आपने पढ़ा होगा, तो इसके भी ले, लेखक प्रेमचंद हैं। ये एक अच्छी सी कहानी है। इसके बाद भक्ति धारा को कितने भागों में बांटा गया है? तो भक्ति धारा को दो भागों में बांटा गया है, एक राम भक्ति धारा और कृष्ण भक्ति धारा, ठीक है, तो दो भागों में बांटा गया है। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर, अमर का विलोम शब्द क्या होगा? दोस्तों अजर भी होगा, मृत्यु भी होगा और मरने वाला भी होगा, तो डी वाला करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ये सभी, यानी कि घा वाला ऑप्शन सही है। ओएमआर में तो एबीसीडी दिया होता है, तो यहाँ पर घा को हम इसीलिए डी बोल रहे हैं। पुष्प का पर्यायवाची क्या है? तो पुष्प का पर्यायवाची कुसुम हो जाएगा। इसके बाद अमृत का पर्यायवाची क्या है? तो सुधा जो होता है वो अमृत का पर्यायवाची होता है, ए वाला करेक्ट है, ए वाला ऑप्शन सही है। अमर का विलोम शब्द क्या है? तो अमर का विलोम शब्द फिर पूछ दिया गया है, तो मृत्यु होता है, ठीक है, अजर होता है। इसके बाद रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन है? तो इंशा अल्लाह खान रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं। इसके बाद खड़ी बोली हिंदी की प्रथम रचना कौन सी है? तो ये अब आपको कमेंट में बताना कि खड़ी बोली हिंदी की प्रथम रचना कौन सी है। पथ के साथी है या गोदान है या गोरा बादल की कथा है या नमक का दरोगा। खड़ी बोली हिंदी की प्रथम रचना, जरा इसको Comment Box में ज़रूर बताना। चलते हैं नेक्स्ट पेज पे और देखते हैं कि कौन से प्रश्न वहां पर पूछे गए हैं। दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, बाकी सब्जेक्ट के भी पेपर जल्द ही अपलोड होने वाले हैं। प्रेमचंद का जन्म कब हुआ था? प्रश्न नंबर 11, तो ये हुआ था 1880 में, ये वाला ऑप्शन सही है, गा वाला। इसके बाद साखी शब्द रमैनी किसकी रचनाएं हैं? तो ये है कबीरदास की, घा वाला ऑप्शन सही है।
इसके बाद हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो परीक्षा गुरु हिंदी का प्रथम उपन्यास है, परीक्षा गुरु, ए ऑप्शन सही है। इसके बाद करुण रस का स्थायी भाव क्या है? तो करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है, ए वाला ऑप्शन सही है। श्रृंगार रस का रति होता है, शांत रस का शांत होता है और भक्ति होता है। दोस्तों भक्ति किसका स्थायी भाव होता है वो आपको बताना है, कौन से रस का स्थायी भाव भक्ति होता है। इसके बाद चौपाई छंद के चारों चरणों में, चौपाई छंद के चारों चरणों में कितनी कितनी मात्राएं होती हैं? तो चौपाई के चारों चरणों में दोस्तों सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, ये वाला ऑप्शन सही है। कनक कनक तेसो गुनी में कौन सा अलंकार है? तो इसमें यमक अलंकार होगा, ये वाला सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। कौन सी वर्तनी शुद्ध है, यानी कि कौन सी स्पेलिंग शुद्ध है? तो मनुष्य तो नहीं होता, मनुष्य भी नहीं होता, मानुत भी नहीं होता, मनुष्य इस तरह से लिखते हैं, तो ये वाला डी वाला ऑप्शन सही है। इसके बाद कपूत का तत्सम रूप क्या होगा? तो कुपुत्र यानी बुरा पुत्र, उसको कपूत कहते हैं तद्भव रूप में। अगला प्रश्न है अनुराग का विलोम शब्द क्या होगा? तो अनुराग का हो जाएगा विराग। और लास्ट प्रश्न है राजा का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो भूपति राजा का पर्यायवाची शब्द है। भूपति माने भी राजा होता है, किंग, और राजा माने तो राजा होता ही है। खंड बा दोस्तों यहाँ पर निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक से संबंधित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पहला गद्यांश क्या है? अरे दोपहर भी हो तो मैं न जाता, सवारी दरवाजे पर लेने आती तो भी न जाता, भूल नहीं गया, पन्ना की सूरत आज भी आंखों में फिर रही है, इसी निर्दयी ने उस इसी निर्दयी ने उसे एक नज़र देखा तक नहीं, क्या मैं न जानता था कि वह न बचेगा? खूब जानता था। चड्ढा भगवान नहीं थे, उनकी एक निगाह देख लेने से अमृत बरस जाता, जो उनकी एक निगाह देने देख लेने से अमृत। तो ये मंत्र पाठ का है, गद्यांश के पाठ के लेखक और पाठ का नाम लिखो, पाठ एवं लेखक का नाम। तो मंत्र नामक पाठ है जो कि प्रेमचंद्र जिसके लेखक है, तो संदर्भ यहाँ पर क्लियर हो गया। पन्ना कौन था दोस्तों? पन्ना जो यहाँ पर देख सकते हैं आप कि पन्ना जो उनका पुत्र था जिसको सांप ने काट लिया था वो पन्ना था, जो ये किसान था उसका पुत्र था। किसान चड्ढा को निर्दयी क्यों कह रहा है? क्योंकि वो जब गोल्फ खेलने जा रहे थे तो उसने सांप जिस उसके पुत्र पन्ना को जब सांप ने काटा था तो डॉक्टर चड्ढा ने बिल्कुल भी समय नहीं दिया और वो खेलने चले गए, लेकिन उसके पुत्र को नहीं देखा, इसीलिए किसान चड्ढा को निर्दयी कह रहा है। तीनों आपके जो प्रश्न है वो इस तरह से होंगे। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो अगर ये गद्यांश आपको समझ में आ गया तो अच्छी बात है, नहीं तो एक गद्यांश और दिया है। अगला गद्यांश इस रूप में, किसी लकीर को मिटाए बिना छोटी बना देने का उपाय है बड़ी लकीर खींच देना। क्षुद्र अहमिकाओं और अर्थहीन संकीर्णताओं की क्षुद्रता सिद्ध करने के लिए तर्क और शास्त्रार्थ का मार्ग कदाचित ठीक नहीं, सही उपाय है बड़े सत्य को प्रत्यक्ष कर देना, गुरु नानक ने यही किया। अब यहाँ पे वही करना है, पाठ का नाम और लेखक का नाम, किसी लकीर को कैसे छोटा बनाया जा सकता है और गुरु नानक ने क्या किया। तो ये दो प्रश्न तो यहीं इसी पैसे से निकल आएंगे। और गद्यांश का जो संदर्भ है यानी कि पाठ के पाठ का नाम और लेखक का नाम, ये आपको पता होना चाहिए। अब देखते हैं यही काव्यांश में होगा कि दो कविता का दे दी जाएंगी और उससे संबंधित प्रश्नों के उत्तर देना, किसी एक किसी एक काव्यांश का उत्तर देना है, ठीक है। तो पहला है, पहला काव्यांश क्या है, ईड़ा उड़ी ईड़ा उड़ी दिख रहा रजपथ राजपथ, धुंधली सी छाया चलती, वाणी में थी करुण वेदना वह पुकार जैसी जलती। तो इसमें पहला प्रश्न है पद्यांश, ये गद्यांश नहीं है, पद्यांश या काव्यांश है। तो प्रस्तुत काव्यांश के पाठ एवं कवि का नाम लिखना है। इड़ा को क्या दिखाई दिया, उसकी क्या पहचान थी, तो ये तीन प्रश्न देना। अगर नहीं आता ऊपर वाला तो एक और विकल्प है, कदली सीप भुजंग मुख स्वाति एक गुण तीन, जैसी संगति बैठी हो तै सोई फलदीन। इसमें आप कर सकते हो पद्यांश यानी काव्यांश के पाठ एवं लेखक का नाम, सॉरी कवि का नाम। इसके बाद स्वाति में गिरी पानी की बूंद क्या परिणाम होता है, संगति का क्या प्रभाव पड़ता है। अब एक आप कर सकते हैं कोई भी काव्यांश, या तो ये करें या फिर ये करें, का या खा में से कोई भी एक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिए। चलते चलिए आगे बढ़ते हैं। संस्कृत में है दोस्तों, संस्कृत गद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। तो दो गद्यांश दिए हैं, संदर्भ यानी पाठ का नाम बताना है क्योंकि इसमें लेखक तो होते नहीं हैं, तो पाठ का नाम बता देना और दोस्तों इसका हिंदी में अनुवाद कर देना। चार नंबर आपको इसके लिए मिलेंगे। तो किसी एक का करना है, दोनों का नहीं करना है, ये बात आपको ध्यान रहनी चाहिए। पैसेज कितना है, पैसेज पहला तो पैसेज है इतना, या तो इसका आप संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करो या फिर ये सेकेंड वाले का हिंदी में अनुवाद करो संदर्भ सहित। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पेज पे और देखते हैं कि कौन से प्रश्न पूछे गए हैं लास्ट में। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप कि खा वाला जो प्रश्न है, निम्न में से किसी एक श्लोक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। अब श्लोक भी है, उसका भी संदर्भ लिखना है कि कौन से पार्ट से है और उसका अनुवाद कर दो। एक श्लोक का करना है, यहाँ पर दो श्लोक दिए हैं, किसी एक श्लोक का दोस्तों अनुवाद करना। एक तो ये दिया है और दूसरा यहाँ पर चार लाइन का ये श्लोक दिया है। तो किसी एक का आप संदर्भ सहित यानी पाठ का नाम लिखेंगे और फिर उसका हिंदी में अनुवाद करेंगे। दीपदान एकांकी से क्या शिक्षा मिलती है लिखिए, पांच नंबर का प्रश्न। नहीं आता तो आप लिख सकते हैं नए मेहमान एकांकी के किसी एक पात्र का चरित्र चित्रण कीजिए।
प्रश्न संख्या 25, किसी एक लेखक का जीवन परिचय एवं उसकी दो रचनाएं लिखिए। प्रेमचंद का लिख सकते हो, हजारी प्रसाद द्विवेदी, महादेवी वर्मा। किसी एक लेखक का जीवन परिचय और उसकी दो रचनाएं। इसी तरह से किसी एक कवि का जीवन परिचय और उसकी दो रचनाएं, कौन? कबीरदास, मीराबाई, मैथिली शरण। किसी एक कवि का जीवन परिचय और उसकी दो रचनाएं, चार चार नंबर के दो जीवन परिचय पूछे जाएंगे। फिर है अपनी पाठ्य पुस्तक में से कोई कंठस्थ श्लोक लिखना है जो कि इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, मतलब कि ये वाले श्लोक मत छाप देना, कोई एक श्लोक अपने पास से याद किया हुआ आपको लिखना है। इसके बाद निम्न में से किसी एक मुहावरे अथवा लोकोक्ति का अर्थ लिखकर उसका वाक्य प्रयोग कीजिए। तो मुहावरों का अर्थ है तेली का बैल होना, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता, खून पसीना एक करना, खून पसीना एक यहाँ पर दो बार कर दिया। तो किसी एक मुहावरे का बस अर्थ लिखना है और उसका वाक्य प्रयोग करना है। इसके बाद निम्न में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करना है। वह राम से बड़ा है, शीला मेरी बहन है, सुरेश अब विद्यालय जाता है, वह कल घर गया। दो का संस्कृत में अनुवाद करना है। प्रश्न संख्या 30 है, अपने प्रधानाचार्य को एक पत्र लिखिए जिसमें विद्यालय में वाद विवाद प्रतियोगिता का निवेदन किया गया हो। ठीक है, प्रिंसिपल को आपको एक एप्लीकेशन लिखना है कि वाद विवाद प्रतियोगिता कराई जाए। ठीक है, ऑर्डर नहीं, ये प्रार्थना पत्र है। इसके बाद अगर नहीं आता तो अपनी दयनीय स्थिति होने के कारण प्रधानाचार्य को शुल्क मुक्ति यानी कि फीस माफ का प्रार्थना पत्र लिखिए, ये भी 5 नंबर का होगा। तो दोस्तों निबंध यहाँ पर मुझे नहीं दिखा, तो निबंध नहीं पूछा गया है इस पेपर में। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताऊंगा कि इससे मिलता जुलता पेपर आएगा आपका, आ सकता है। ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन इसको एक मॉडल पेपर की तरह ट्रीट करना, मॉडल पेपर की तरह सॉल्व करना, बिल्कुल ये मत मानना कि 100% यही पेपर आ जाएगा। दोस्तों इसका पीडीएफ Telegram Channel पर मिल जाएगा, Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर उसको ज्वाइन कर लो। तो दोस्तों सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, लेटेस्ट पेपर है ये, सॉल्व करके ज़रूर जाना। और हो सकता है कि दोस्तों बिल्कुल सेम भी पेपर आपका आ, आ जाए, ठीक है, और ये भी हो सकता है कि ना आए। तो इसमें बस ये समझना आप कि एक मॉडल पेपर है जो कि मुझे सॉल्व करके अपनी तैयारी को अच्छा बनाना है। Thanks for watching दोस्तों। टेलीग्राम पर ये आपको पूरा पेपर मिल जाएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। आपके लिए इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस लाता रहूँगा।